मुंबई शहर में ड्रग्स के नशे के कारण हर रोज युवाओं की मौत हो रही है।
To get this stop.
ये सोचते हैं सुल्तान की हीरो वो होता है जो जीतता है। मेरा ये मानना है कि हीरो वो होता है जो हारता है, क्योंकि वही जानता है जीतने की असली वैल्यू।
तेरे को दिखता नहीं मेरे साथ कितने आदमी है।
सुअर हमेशा ग्रुप में शिकार करता
ये काम किसी नॉर्मल पुलिस अफसर के बस की बात है ही नहीं। इसके लिए हमें स्पेशलिस्ट चाहिए।
यहाँ क्यों आए हो?
कमाल करते हो छेदी सिंह। वारंट निकला है तुम्हारे नाम हर सुर्खियों में तुम ही तुम छाए हो।
97 एनकाउंटर्स।
दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर इंसान ही होता है।
लव thy neighbour को इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। क्या लगती क्या है तेरी?
नयोमी कहाँ है? तुम सिर्फ इस केस के बारे में जानते हो, कबीर के बारे में नहीं। जख्मी शेर का शिकार नहीं करते।
अभी तो सिर्फ तीन इंच घुसाया है।
घमंड, I like it. इसे थोड़ा कम कर, बहुत ऊपर जाएगा, वरना सीधा ऊपर जाएगा।
अगर अब कोई आगे बढ़ा तो उसके ब्लैडर की जगह फेफड़ा होगा और लिवर की जगह किडनी। कि मैं मारता कम हूँ और घसीटता ज्यादा।
जिंदगी में तीन चीज कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करना, आई, मी एंड माई सेल्फ। मेरी पार्टी सिर्फ पैसा है, तो मुझे पैसा दे, मैं सीमित हूं। पुलिस की नौकरी है, गिरफ्तार तो करना पड़ेगा।
आज तक गोवा में कोई पैदा नहीं हुआ जो मुझ पे हाथ डाल सके।
हमारे दसवीं पास होने से पहले या तो वो जेल के अंदर होंगे। नौकर मैं जनता का हूं, किसी के बाप का नहीं। अगर तुझ में दम है तो तू अब मुझे रोक के देखा। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी, उसके बाद तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता।
शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई, मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है।
दस साल में तेईस ट्रांसफ़र और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि Radhe को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है। मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फेल देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में Radhe का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda.
सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep हुड्डा इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो, उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते।
फिल्म में चार गाने हैं, जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बुते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं। इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफ़र हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई, मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि Radhe को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है। मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने।
फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। न Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और न उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फेल देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस ये सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में Radhe का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep हुड्डा इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो, उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani। वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बुते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं। इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा, इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है, मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई, मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai की बात इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि Radhe को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे खराब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। न Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और न उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम Khan का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में Radhe का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो 2000 का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं।
सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep हुड्डा इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस अफसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो, उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है।
फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बुते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं। इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतारकर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई, मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai की बात इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि Radhe को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती।
हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में Radhe का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो 2000 का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी, और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है।
अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो, उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे।
लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं। इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुर्ता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है।
बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई, मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि Radhe को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में Radhe का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं। बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो 2000 का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो, उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। Jackie Shroff के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो असर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। Film Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी Jackie Shroff की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। Jackie Shroff के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है, मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फेल देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की बात इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। Jackie Shroff के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो असर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है, मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai के बाद इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। Film Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फेल देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी, और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी Jackie Shroff की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। Jackie Shroff के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है, मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई film Radhe Your Most Wanted Bhai की बात इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फेल देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। जैकी श्रॉफ के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो सर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं।
इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है जिसके लिए सलमान जाने जाते हैं। स्टाइलिश एक्शन, जोरदार वन लाइनर, विलन का भुरता बना देने वाला हीरो, कूल रोमांस और मारामारी के बाद सुखांत Radhe में कमी रह गई तो बस एक अच्छी कहानी की। पता नहीं कहानी को लेकर सलमान की मसाला फिल्मों में मेहनत क्यों नहीं की जाती। यह एक मसालेदार ग्रेवी है जिसमें सब्जी या चिकन बहुत कम है। राणा ने Randeep Hooda मुंबई आकर इस शहर को ड्रग्स की गिरफ्त में ले लेता है। युवा ड्रग्स की लत का शिकार होकर बर्बाद हो रहे हैं। इस गंदगी को साफ करने में पुलिस नाकाम है। मांग उठा उठती है कि Radhe यानी Salman Khan के बस का ही यह काम है। दस साल में Radhe के तेईस ट्रांसफर हो चुके हैं और वह सत्तानवे एनकाउंटर कर चुका है। इस परिचय के साथ Radhe की एंट्री होती है। Radhe मुंबई के दो गैंगस्टर में समझौता करता है और फिर वह राणा के पीछे लग जाता है। राणा और Radhe की लुकाछिपी का अंत क्लाइमैक्स में होता है। 2017 में बनी कोरियन फिल्म The Outlaws का हिंदी रीमेक है, जिसमें भारतीय दर्शकों की पसंद के अनुसार परिवर्तन किए गए हैं। सीधे सीधे यह अच्छाई बनाम बुराई या चोर पुलिस की कहानी है, जिसकी पहली फ्रेम से ही पता चल जाता है कि आखिरी फ्रेम में क्या होगा। इस बात पर आ टिकती है कि यह कैसे होगा। Radhe की शुरुआत बेहतरीन है। पंद्रह मिनट में ही हीरो, हीरोइन और विलन की एंट्री हो जाती है। रोमांस थोड़ा कॉमेडी का पुट लिए हुए है और कुछ मनोरंजक दृश्य देखने को मिलते हैं। भले ही हीरोइन दिया ने Disha Patani को Radhe की असलियत नहीं पता है, जबकि पूरे शहर में Radhe के चर्चे हैं, लेकिन सलमान की फिल्मों में इतनी डिटेलिंग पर ध्यान नहीं दिया जाता और ना ही उन्हें पसंद करने वाले इन बातों पर ध्यान देते हैं। फिल्म में सलमान शर्ट भी उतार देते हैं। आप सवाल करेंगे कि इसमें नई बात क्या है। नई बात है मारा मारी करते समय शर्ट नहीं उतारते, बल्कि हल्के फुल्के दृश्य में हुए शर्ट उतार कर बॉडी के दर्शन करा देते हैं और उनकी बॉडी देख गुंडे नहीं भागते, बल्कि लड़कियां आहें भरती हैं। शीशा तोड़कर सलमान की एंट्री, मोबाइल पर एम्बुलेंस भेजने का संदेश, आंख के नीचे कांच से बना घाव। Prabhu Deva सीन बनाते हैं, फिर उन्हीं को लगता है कि मज़ा नहीं आया। वह सीन को फिर से दिखाते हैं स्लो मोशन में। इस बार खिड़की का कांच चकनाचूर होकर हवा में उड़ता है। बीच से Salman Khan निकलते हैं। मुंह में भी कांच का एक टुकड़ा दबा है, जिसे वह होठों से ही हवा में निशाना बनाकर फेंकते हैं। मोबाइल वाले बंदे के आंख के नीचे कट बनता है। फिल्म Radhe में सलमान का यह एंट्री सीन है। सिनेमा हॉल होता तो इस पर खूब तालियां सुनने को मिलती। सिंगल स्क्रीन थिएटर में सलमान की ऐसी एंट्री पर लोग सीटों पर खड़े होकर नाचते भी। लेकिन Radhe Your Most Wanted Bhai की रिलीज सीधे घरों में हुई।
मोबाइल और लैपटॉप पर। स्मार्ट टीवी पर भी जी फाइव के जरिए फिल्म चलनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी नहीं चली, तमाम कोशिशों के बावजूद। बड़े पर्दे के हिसाब से शूट हुई फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की बात इसकी कहानी से शुरू करें, इसके निर्देशन से शुरू करें, इसकी कलाकारों की अदाकारी से शुरू करें, सब बातें एक जैसी ही हैं। वांटेड का वो कमिटमेंट वाला संवाद भी यहाँ है। हीरो और विलन की वैसी ही फाइट जैसी ईद पर रिलीज हुई सलमान की इसके पहले दस फिल्मों में भी उनके फैंस देख चुके हैं, वह यहाँ भी है। बस इस बार हीरो और विलन दोनों आसमान से धरती पर आ गिरे हेलीकॉप्टर में से निकलते हैं, हड्डी पसली सब साबुत लेकर। सलमान अपनी फिल्में सबके लिए बनाते भी नहीं हैं, उन्हें अपना फैन बेस पता है, उनके फैंस को सलमान की अदाएं पता हैं। दोनों एक दूसरे पर बरसों से कुर्बान हैं। सलमान का सिनेमा ऐसा ही चलता है। फिल्म Radhe Your Most Wanted Bhai की कहानी का हीरो राधे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। दस साल में तेईस ट्रांसफर और सत्तानवे एनकाउंटर वाला सचिन वाजे की याद यहाँ आना स्वाभाविक है, क्योंकि राधे को भी उसका निलंबन खत्म कर पुलिस फोर्स में लाया जाता है, मुंबई में फैल रहे नशीले पदार्थों का कारोबार खत्म करने। फिल्म ये पहले ही सीन में साफ कर देती है कि ये ड्रग्स मुंबई में दिल्ली से आ रही है और इसका सप्लायर राणा है। सुशांत राजपूत का संदर्भ भी फिल्म दे ही देती है। पूरी फिल्म में साजिद खान के बनाए फिल्म के टाइटल ट्रैक का इंतजार ही बना रहता है और गाना बजता है आखिर में एंड क्रेडिट के साथ। और जिस सिटी मार गाने को लेकर सबसे ज़्यादा हल्ला मचा, वो गाना ठीक क्लाइमैक्स से पहले आकर फिल्म का जो भी थोड़ा बहुत मजा है उसे ख़राब कर देता है। Salman Khan की फिल्मों का एक सेट पैटर्न बन चुका है। ना Salman Khan इससे बाहर निकलना चाहते हैं और ना उनकी कोटरी के निर्देशन उन्हें निकालने दे रहे हैं। उनका गुब्बारा लगातार फूल रहा है। सलीम खान का नाम भी ओपनिंग क्रेडिट्स में आता है। एक कोरियन फिल्म The Outlaws की इस रीमेक का आइडिया अगर उनका है तो कम से कम पटकथा तो उन्होंने फिल्म की जरूर ही नहीं पढ़ी होगी। फिल्म को वांटेड की सीक्वल का फील देने की बहुत कोशिशें की गई हैं, लेकिन बात जमी नहीं। फिल्म की पटकथा बिल्कुल सपाट तरीके से चलती जाती है और जैसा कि अधिकतर कोरियाई फिल्मों में होता है, ये हीरो के अलावा किसी दूसरे किरदार पर ध्यान भी नहीं देती। हिंदी सिनेमा में निर्देशकों के आगे खुद को पूरी तरह समर्पित कर देने वाले कलाकार बहुत हुए हैं। सिनेमा की भाषा में इन्हें डायरेक्टर्स एक्टर कहते हैं। Salman Khan ने निर्देशकों की एक नई प्रजाति तैयार की है, एक्टर्स डायरेक्टर, यानी जो हीरो कहे उन्हें बस यस सर कहना है। अमिताभ बच्चन की बतौर हीरो रिलीज हुई आखिरी फिल्में ऐसी ही बनती थी। उन्हें 1999 में सूर्यवंशम, कोहराम और हिंदुस्तान की कसम के बाद अगले साल मोहब्बतें मिल गई थी। ऐसा यहाँ कुछ हो जाए तो अच्छा है। साइकिल पर प्रेम की स्टाइल में राधे का पिछला पहिया एकदम से रोककर साइकिल 45 डिग्री पर खड़ा करना नॉस्टैल्जिया जो जगाता है, लेकिन दर्शक सीधे उससे जुड़ नहीं पाता। फिल्म में कहने को तो सितारों की पूरी बारात है। जैकी श्रॉफ, सुधांशु पांडे, गौतम नामदेव, दर्शन जारीवाला, सिद्धार्थ जाधव, अर्जुन कानूनगो, विश्वजीत प्रधान, प्रवेश राणा, सावर अली, इहाना ढिल्लन सब थोक में निपटा दिए गए हैं। इसके निर्देशक Prabhu Deva ने किसी भी किरदार का कोई बैकग्राउंड नहीं, किसी की कहानी में होने का कोई स्पष्टीकरण नहीं, बस वह सर्कस की तरह रिंग में आते हैं, करतब दिखाते हैं और निकल जाते हैं। Disha Patani फिल्म की हीरोइन हैं, सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। सो उनके लिए अलग से लाइन लिखना जरूरी नहीं है। जो काम उनका भी फिल्म में सब कुछ खास नहीं है। वह धीरे धीरे सिनेमा का शो पीस बनती जा रही हैं। अपनी इंस्टाग्राम फोटो से कुछ अलग वह बड़े पर्दे पर भी नहीं कर पा रही हैं। फिल्म में सलमान के अलावा अगर किसी ने भी कुछ किया है तो वह है Randeep Hooda. सीधे मनमोहक देसाई की किसी फिल्म से निकले विलन, चाकूबाजी भी वैसी, बाल भी वैसे और कॉस्ट्यूम भी डिट्टो वैसा ही। Salman Khan की फिल्म सिर्फ Salman Khan की फिल्म होती है, उसमें बाकी किसी का ज़्यादा कुछ जोर नहीं चलता। फिल्म का गीत संगीत सब उनका ही सुझाया बनाया होता है। हिमेश रेशमिया के गाने में जैकलीन को मौका मिल गया, ये भी सलमान की ही बदौलत है। वह इस गाने में श्रीदेवी बनने की कोशिश भी पूरी तरह करती हैं, लेकिन यह जैकलीन के बस की बात है नहीं। फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि इसे आप ढाई सौ रुपये में घर बैठे पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं। ईद पर पूरे परिवार के साथ जाते तो दो हज़ार का फटका लगना पक्का था। सलमान को ईद मुबारक कहिए कि उन्होंने अपनी पिछली तीन फिल्मों की तरह इस बार ईद पर अपने फैंस का यह नुकसान होने नहीं दिया। बात आखिर कमिटमेंट की जो ठहरी और सलमान ने एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर वह क्या कह सकते हैं। सपनों की नगरी मुंबई ड्रग्स की चपेट में है। राणा ने Randeep Hooda इस ड्रग्स कार्टेल का बादशाह है। वह शहर पर राज करना चाहता है। ड्रग्स ने शहर को गंदा किया है और इसकी सफाई जरूरी है। Salman Khan एक सस्पेंडेड पुलिस ऑफिसर हैं। सफाई की जिम्मेदारी Salman Khan यानी Radhe को दी जाती है। साल 2009 में Salman Khan की वांटेड रिलीज हुई थी। Prabhu Deva ने ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। यह तमिल फिल्म पोखरी का रीमेक थी। Radhe Your Most Wanted Bhai इसी फिल्म का सीक्वल है। कहानी पूरी तरह मुंबई पर है। फिल्म में Salman Khan अपने चिर परिचित मासी एक्शन अवतार में हैं। Radhe एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है। बीते 10 साल में उसके खाते में सत्तानवे एनकाउंटर हैं और तेईस बार ट्रांसफर है। अब जब मुंबई ड्रग माफिया की गिरफ्त में है तो Radhe शहर को साफ करने आया है, वो भी अपने अंदाज में। बदमाशों की जमकर धुनाई और मजबूरों की दम भर मदद के बीच Radhe के पास फ्लर्ट करने का भी टाइम है। वह अपने ही बॉस यानी जैकी श्रॉफ की बहन दिया यानी Disha Patani से प्यार करता है। Radhe एक टिपिकल बॉलीवुड फिल्म है जिसमें एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, कुछ एक पंच वाले डायलॉग्स हैं। लेकिन ऐसी फिल्मों की लड़ाई सिर्फ एक चीज़ से होती है कि वह मनोरंजक भी हो।
उसमें दोहराव भी ना हो और साथ ही कुछ नया भी हो। डायरेक्टर Prabhu Deva ने अपने हिस्से की पूरी मेहनत की है कि वह यह सब फिल्म के जरिए दर्शकों को परोसे। हालांकि फिल्म कई जगहों पर पटरी से उतरती भी है, लेकिन खतरनाक एक्शन और ज़बरदस्त विलन के बूते यह फिल्म आपको बांधे रखती है। फिल्म की शुरुआत दर्शकों पर अपना असर छोड़ती है। एक बदमाश दूसरे बदमाश को कोसता है। Salman Khan और Randeep Hooda के बीच टकराव के कई सीन हैं जो अच्छे लगते हैं और इन सबसे ऊपर फिल्म में ज़बरदस्त एक्शन है जो नया भी है, स्टाइलिश भी और खूब खून खराबा दिखाया गया है। हालांकि फिल्म में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपका इस खून खराबे से ध्यान भटकाती हैं। इन सभी में सबसे आगे है Disha Patani. वह एक परफेक्ट आई कैंडी हैं। वह फिल्म में ग्लैमर का तड़का लगाते हैं, लेकिन उनका आना फिल्म को उनकी मूल कहानी से भटकाता है। दिशा के किरदार में एक भोलापन है जिसमें कुछ स्कोप जरूर दिखता है, लेकिन इसी बीच फिल्म में गाने आ जाते हैं जिनके बीट्स आपको कहानी और माहौल के बीच फिट नहीं लगते। फिल्म में चार गाने हैं जिनमें से साजिद वाजिद का टाइटल ट्रैक और दिल दे दिया आपको अच्छा लगता है। फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर संचित और अंकिता बलहारा ने दिया है और यह फिल्म में माहौल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। Prabhu Deva इस फिल्म में Salman Khan के स्टार पावर स्टाइल और स्वैग पर पूरा भरोसा दिखाते हैं। सलमान ने उन्हें निराश भी नहीं किया है। उनका अंदाज और एक्शन अवतार रोमांचित करता है। डायलॉगबाजी में भी सलमान फंपते हैं, लेकिन जहां एक और एक्शन दमदार है, डायलॉग फिल्मी ही लगे हैं। दिशा के साथ सलमान की केमिस्ट्री भी कुछ खास नहीं जमी है। Jackie Shroff के साथ सलमान के कुछ माजका सीन हैं जो असर छोड़ने में नाकाम साबित होते हैं। Randeep Hooda ने विलन के रोल में हर मिनट पर्दे पर अपनी छाप छोड़ी है। फिल्म में कई विलन हैं, लेकिन रणदीप उन सब पर भारी पड़े हैं। फिल्म हार्ड कोर एक्शन है, लेकिन इसमें भी डायलॉग्स और सिचुएशन के बूते कॉमेडी का पुट जोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन यह हर बार हंसाए यह जरूरी नहीं है। कुल मिलाकर Radhe एक ऐसी फिल्म है जिसे बड़े पर्दे पर देखना एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो सकता था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण भारत में भाईजान के फैंस को उस ईद पर उस ईद घर बैठे टीवी पर भी अपने मोस्ट वांटेड भाई का दीदार करना हुआ था। यदि आप एक्शन फिल्मों के फैन हैं तो आपको यह फिल्म पसंद आएगी। फिल्म में कई सीटी मार वाले सीन भी हैं। अच्छाई और बुराई का जब सामना होता है तो सलमान के फैंस यकीनन रोमांच महसूस करेंगे। लॉकडाउन में जहां हम सब घरों में कैद थे, ऐसे माहौल में भी Radhe Your Most Wanted Bhai Salman Khan के फैंस पर हंसी और खुशी जरूर बिखेरी थी। Salman Khan ने ईद पर अपने फैंस को नई फिल्म देने का वादा निभाया था। पहले ही कोविड नाइन्टीन के कारण उन्हें अपनी यह फिल्म हाइब्रिड रिलीज करनी पड़ी थी। पिछले कई वर्षों से Salman Khan अपने फैंस की पसंद के अनुरूप फिल्में बनवा रहे हैं। इन फिल्मों में उसी तरह के सीन रचे जाते हैं जिसको देख सिनेमा हॉल में तालियां और सीटियां बजती हैं। सलमान कुछ अलग करने जाते हैं तो उनके फैंस को पसंद नहीं आता और वही अदाएं दोहराते हैं तो भी उनकी आलोचना की जाती है। सलमान को समझ नहीं आता कि वे करे तो करे क्या। बहरहाल उनकी ताज़ा फिल्म Radhe का निर्माण उसी शैली में किया गया है।